क्या Rahul Gandhi सिर्फ वोट बैंक के लिए दक्षिण का इस्तेमाल करते हैं? क्या प्रियंका गांधी भी अपने भाई की ही तरह दक्षिण को सिर्फ अपने फायदे के लिए यूज करती हैं? क्या Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी की दक्षिण को लेकर राजनीति यूज एंड थ्रो की है? यानी जब तक उनका मतलब होता है तब तक वो लोगों का इस्तेमाल करते हैं और जब वो चुनाव जीत जाते हैं तो वहां की जनता से उनका कोई वास्ता नहीं रह जाता, यानी नाता तोड़ लिया जाता है। ये सवाल इसलिए क्योंकि वायनाड इस वक्त त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है। करीब 200 लोगों की जान जा चुकी है, हजारों लोग अब भी लापता है, लेकिन Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी दिल्ली में बैठकर बहाने बना रहे हैं। वो वायनाड नहीं जा रहे हैं, कोई ना कोई बहाना बनाकर वो वहां जाने से बच रहे हैं। लेकिन जब बात आती है वोट मांगने की तो फौरन ही दोनों भाई बहन वायनाड पहुंच जाते हैं। लेकिन आज जब वायनाड को जरूरत है तो Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी दूसरी तरफ मुंह कर कर खड़े हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी का वायनाड जाना क्यों जरूरी है, तो पूरा कच्चा चिट्ठा खोलते हैं और बताते हैं वायनाड और Rahul Gandhi की सियासत को। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ परवीन शेख और आप देख रहे हैं हमारा खास शो कच्चा चिट्ठा।
वायनाड से भागे Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी, वोट के लिए दक्षिण के लोगों का इस्तेमाल। 200 के करीब लोगों की मौत, लेकिन नहीं पहुंचे राहुल प्रियंका। क्या सिर्फ राजनीति के लिए राहुल ने वायनाड को चुना?
Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी वायनाड से गायब हो चुके हैं। जब वोट लेना होता है, अपनी राजनीति चमकानी होती है तो वायनाड याद आता है, लेकिन जब उसी वायनाड पर मुसीबत आती है तो दोनों भाई बहन मुंह फेर लेते हैं और बहाना बनाकर वहां जाने से बचते हैं। लेकिन जिस आरएसएस को कांग्रेस पार्टी और बाकी विपक्षी नेता कोसते हुए नहीं थकते, उसी आरएसएस के कार्यकर्ता वायनाड में ग्राउंड पर उतरकर लोगों की जान बचा रहे हैं। आरएसएस के नाम पर कांग्रेस छाती पीटने से पीछे नहीं हटती है, लेकिन जब वायनाड की जनता को जरूरत थी तो वहां पर ना तो Rahul Gandhi नजर आए और ना ही बहन प्रियंका गांधी। वहां पर अगर कोई था तो वो थी NDRF की टीमें और आरएसएस के लोग, जो लोगों का रेस्क्यू कर रहे हैं। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि वायनाड में इतनी बड़ी त्रासदी कैसे हुई? क्या जब Rahul Gandhi सांसद थे तो वहां पर अवैध निर्माण और पेड़ों के कटाव को रोकने में वो विफल रहे? Rahul Gandhi के वायनाड ना जाने और बहाना बनाने को लेकर बीजेपी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने भी जबरदस्त तरीके से हमला बोला है। तो सबसे पहले आपको शहजाद पूनावाला का वो वीडियो दिखाते हैं जिसका थोड़ा सा हिस्सा पहले आपको सुनवाते हैं, फिर आगे की कहानी हम आपको बताते हैं और देखते हैं क्या कह रहे हैं शहजाद पूनावाला।
यूज एंड थ्रो इसी को कहते हैं। देखिए, एक तरफ तो जब सीट चाहिए, वोट चाहिए, तो दक्षिण भारत याद आएगा, तब केरल याद आएगा, वायनाड याद आएगा। भाई जब अमेठी से नहीं जीत पाते तो वायनाड जाते हैं। बहन को वायनाड भेज दिया था चुनाव लड़ने के लिए, परंतु आज जब वायनाड को, केरल को आपकी जरूरत है तो आंख मूंद कर दूसरी तरफ देख रहे हैं, अपनी व्यस्तता दिखा रहे हैं, अपना बहाना बनाकर वहां पर जाने से भी कतरा रहे हैं।
शहजाद पूनावाला साफ तौर पर सवाल करते हुए नजर आ रहे हैं कि जब Rahul Gandhi को, Priyanka gandhi को वोट चाहिए होता है, अपनी राजनीति चमकानी होती है तो दक्षिण का रुख करते हैं, लेकिन जब वायनाड को उनकी जरूरत है तो वो कहीं पर नजर नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा भी शहजाद पूनावाला ने कांग्रेस पर कई गंभीर आरोप लगाते हुए सवाल उठाए, वो आपको आगे खबर में हम दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर Rahul Gandhi ने क्या बहाना बनाकर वायनाड जाने से खुद को बचाया है। दरअसल Rahul Gandhi और Priyanka gandhi प्रभावित इलाकों का दौरा करने वाले थे, लेकिन खराब मौसम के चलते उन्होंने अपना दौरा टाल दिया। Rahul Gandhi ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर दौरा स्थगित करने की जानकारी दी। उन्होंने एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा कि प्रियंका और मैं भूस्खलन से प्रभावित परिवारों से मिलने और हालात का जायजा लेने के लिए वायनाड जाने वाले थे, लेकिन लगातार बारिश और प्रतिकूल मौसम के चलते हमें अधिकारियों ने ये जानकारी दी कि हम वहां लैंड नहीं कर पाएंगे। मैं वायनाड के लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हम जल्द से जल्द वहां आएंगे और इस बीच हम हालात पर बारीकी से नजर रखेंगे और सभी जरूरी सहायता प्रदान करेंगे। इस मुश्किल वक्त में हमारी संवेदनाएं वायनाड के लोगों के साथ हैं। वहीं Priyanka gandhi ने भी एक्स पर अपना दौरा स्थगित होने की जानकारी दी। उन्होंने लिखा, वायनाड के मेरे भाइयों और बहनों, भले ही हम बुधवार को वायनाड नहीं आ सके, परंतु इस दुखद घड़ी में हमारी संवेदनाएं आपके साथ हैं और हम आप सभी के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। इससे पहले प्रियंका ने वायनाड की घटना पर दुख जताया। उन्होंने कहा कि मैं वायनाड के मेप्पाडी के पास हुए लैंडस्लाइड से हुई तबाही को देखकर काफी दुखी हूं। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने रक्षा मंत्री और केरल के सीएम से बात की है। मैं केंद्र सरकार से बचाव और मेडिकल के लिए हर संभव सहायता देने का अनुरोध करती हूं। साथ ही मृतकों के परिजनों के लिए मुआवजा फौरन जारी किया जाए। मेरी संवेदनाएं लोगों के साथ हैं जिन्होंने अपनों को इस हादसे में खो दिया है। अब चलिए आपको बताते हैं कि ये पूरा हादसा हुआ कैसे और इसमें कितने लोगों ने जान गंवाई। लेकिन उससे पहले शहजाद पूनावाला ने क्या आरोप लगाए हैं, पहले वो सुन लेते हैं।
इस प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदा में कौन मदद कर रहा है वहां के स्थानीय लोगों की? कौन लगा हुआ है रेस्क्यू ऑपरेशंस में? वो है आरएसएस के समर्पित कार्यकर्ता। तस्वीरें आपके सामने हैं। NDRF की, एयरफोर्स की टीम भी लगी हुई है। सौ से अधिक लोगों की जान चली गई है। सवाल तो ये भी पूछा जाना चाहिए कि ये मानव निर्मित आपदा आई क्यों, ये स्थिति बनी क्यों? क्योंकि वहां के पूरे ग्रीन कवर को खत्म किया गया, अवैध निर्माण किए गए, अवैध तरीके से रिजॉर्ट बनाए गए। सबसे ज्यादा रिजॉर्ट तो वायनाड में ही बने हैं। वहां के लोकल सांसद जो थे Rahul Gandhi जी, उन्होंने तब आंख मूंद लिया था और वहां की सरकार ने अवैध निर्माण होने दिया, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग बनने दी। तो आज केरल के लोगों पर इतना बड़ा संकट आया है और राहुल और प्रियंका वाड्रा जो केरल से अपनी राजनीति को चमका रहे थे वो गायब है।
शहजाद पूनावाला ने अपने वीडियो में Rahul Gandhi पर आरोप लगाया कि ये मानव निर्मित आपदा है, क्योंकि वायनाड में अवैध निर्माण हुआ है, पेड़ों को काटा गया है और Rahul Gandhi सांसद होने के बावजूद भी इस पर रोक नहीं लगा पाए और अपनी आंखें बंद करके बैठे रहे, जिसका खामियाजा आज वायनाड की जनता को भुगतना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, शहजाद पूनावाला ने यह भी बताया कि वायनाड में लोगों की मदद करने के लिए Rahul Gandhi ना सही, लेकिन आरएसएस के कार्यकर्ता जरूर वहां पर लोगों की मदद कर रहे हैं, जिस पर Rahul Gandhi छाती पीटते रहते हैं। अब चलिए आपको बताते हैं कि ये पूरी त्रासदी कैसे हुई। वायनाड में आई इस त्रासदी ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। 30 जुलाई को यहां भारी बारिश हुई और भूस्खलन की घटना के चलते 150 से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी। 100 से ज्यादा लोग इस प्राकृतिक आपदा में घायल हो गए। इसके अलावा इस आपदा में सैकड़ों लोग बेघर हो गए। इस आपदा में लोगों की संपत्ति पूरी तरह से तबाह हो गई है। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर क्यों ऐसा हुआ? केरल के वायनाड जैसे हरे भरे इलाके में भूस्खलन जैसी आपदा कैसे आ सकती है? चलिए आपको इस घटना के पीछे के कारणों को समझाने की कोशिश करते हैं।
भूस्खलन की प्रमुख वजह।
दरअसल वायनाड में भारी बारिश होना इस भूस्खलन का सबसे बड़ा कारण है। लगातार बारिश से जमीन गीली हो गई और मिट्टी ढीली पड़ गई, जिसके कारण पहाड़ों से मिट्टी और पत्थर खिसक कर नीचे आ गए। इसके साथ ही वायनाड में जंगलों का कटाव भी एक बड़ा कारण है। पेड़ पौधे मिट्टी को पकड़ कर रखते हैं। जब जंगल कम होते हैं तो मिट्टी ढीली हो जाती है और भूस्खलन का खतरा बढ़ जाता है। वायनाड में कई जगहों पर अवैध निर्माण हुआ है। लोगों ने पहाड़ों पर घर बना लिए हैं, इससे भी भूस्खलन का खतरा बढ़ गया है।
भूस्खलन के पीछे जलवायु वैज्ञानिक ने बताए कारण।
केरल के वायनाड में आए भूस्खलन को लेकर एक वरिष्ठ जलवायु वैज्ञानिक अभिलाष ने बताया कि अरब सागर के गर्म होने से गहरे बादल बन रहे हैं, जिसकी वजह से केरल राज्य में कम वक्त में ही ज्यादा बारिश हो रही है और भूस्खलन की संभावनाएं बढ़ रही हैं। पिछले दो हफ्तों से केरल में बारिश के चलते यहां पर मिट्टी काफी नम हो गई है। वहीं 29 जुलाई को अरब सागर तट पर एक गहरी मेसोस्केल मेघ प्रणाली का निर्माण हुआ, जिसके बाद वायनाड, कालीकट, मलप्पुरम और कन्नूर में सबसे ज्यादा बारिश हुई, जिसके बाद भूस्खलन जैसे हादसे हुए। प्राकृतिक सुंदरता से भरपूर केरल का वायनाड अपनी जियोग्राफी की वजह से प्राकृतिक आपदा का शिकार बना है। केरल सरकार की साल 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक समुद्री तट और पश्चिमी घाट की ढलानों के करीब होने की वजह से केरल राज्य प्राकृतिक आपदाओं के मामले में काफी संवेदनशील है। यहाँ इकोसिस्टम नाजुक होने के कारण प्रशासन ने इस इलाके को इको सेंसिटिव एरिया का टैग भी दिया हुआ है।
केरल में नई नहीं है तबाही की कहानी।
ईश्वर का अपना देश कहे जाने वाले केरल को National Geographic ने दुनिया के 10 पैराडाइज या स्वर्ग में शामिल किया है, लेकिन 30 जुलाई को इस राज्य ने नरक जैसे हालात का सामना किया। अगस्त 2018 में केरल ने राज्य की सदी की बाढ़ का सामना किया, जिसमें चार सौ तिरासी लोगों की जान चली गई। केंद्र ने भी इसे गंभीर प्राकृतिक आपदा माना था। इसके बाद 2019 में केरल का सामना पुथुमाला में भूस्खलन से हुआ और यहां 17 लोगों की जान चली गई। भूस्खलन का सिलसिला यहां नहीं थम रहा है और अक्टूबर 2021 में इडुक्की और कोट्टायम जिलों में 35 लोगों की जान चली गई। आईएमडी यानी भारत मौसम विज्ञान विभाग के हवाले से बताया गया कि 2021 में भारी वर्षा और बाढ़ से संबंधित घटनाओं ने केरल में तिरपन लोगों की जान ले ली थी। राज्य सरकार के मुताबिक अगस्त 2022 में भारी बारिश के कारण राज्य में भूस्खलन और बाढ़ से 18 लोगों की जान चली गई। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के मुताबिक 2015 से 2022 के बीच देश में सबसे ज्यादा भूस्खलन की घटनाएं केरल में हुई हैं। मंत्रालय के मुताबिक इस अवधि में देश में भूस्खलन की तीन हजार सात सौ बयासी घटनाएं हुई, जिनमें दो हजार दो सौ उनतालीस घटनाएं केरल में हुई। ताजा आंकड़ों को मिला लें तो 6 सालों में प्राकृतिक घटनाओं में 714 लोगों की जान जा चुकी है। अब चलिए आपको सुनवाते हैं कि शहजाद पूनावाला ने और क्या आरोप लगाए हैं। चलिए देखते हैं क्या कह रहे हैं वो।
कुरुची में अड़सठ दलित मारे गए, तब भी वो गायब रहे। जब तेलंगाना के फंड काट दिए गए और एस सी एस टी को धोखा दिया गया, तब भी वो शांत रहे, तब भी वो कुछ नहीं बोल पाए। यही उनका असली चेहरा है। This is the true reality of brother and sister. When Kerala needs them most, that time they are making bahanas and not going to Kerala. When they want seat, when they want votes, they go to Kerala. Today, the RSS is on the ground helping the people of Kerala, helping the people of Wayanad. But those who have been getting the benefit of getting elected from Wayanad, those who want to be elected from Wayanad, they are nowhere on the ground.
Shehzad Poonawalla ने तेलंगाना से लेकर केरल में दलितों की जान लेने को लेकर सवाल उठाया। जब Rahul Gandhi की जरूरत थी तो वो कहीं नजर नहीं आए, उनका साफ तौर पर कहना है। उनको सिर्फ अपनी राजनीति चमकाने से मतलब है, जनता से कोई लेना देना नहीं है। यानी कुल मिलाकर Rahul Gandhi, जिनको वायनाड से एक शानदार जीत मिली, लोगों ने इतना प्यार दिया, उन्हें वहां से जितवाया, लेकिन उसका कर्ज Rahul Gandhi नहीं चुका रहे हैं। Rahul Gandhi वायनाड की जनता को मुसीबत में अकेला छोड़ चुके हैं। और इस खबर पर क्या है आपकी राय, कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।